हेलो दोस्तों, Kotak mahindra bank के बारे में डिटेल में वीडियो में हम बात करने वाले हैं। बिजनेस एनालिसिस करेंगे और लेटेस्ट क्या चैलेंज चल रहा है इस बैंक को लेकर उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले क्वार्टर फोर के कैसे रिजल्ट आए थे, आप प्रॉफिट देख सकते हैं 18% इंक्रीज हुआ है। और जो पूरा फाइनेंशियल ईयर है, मतलब जो अप्रैल 2023 से मार्च 2024 टोटल जो फाइनेंशियल ईयर 12 महीने का अगर आप प्रॉफिट देखेंगे कितना है, 13,782 करोड़, जो कि पिछली बार से 26% ये प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। क्वार्टर फोर में प्रॉफिट देखेंगे 18% इंक्रीज हुआ है। बैंक का निम मतलब नेट इंटरेस्ट मार्जिन ये 5.32 है। ये बहुत कम बैंक्स हैं जिनका इतना हाई एनआईएम होता है, तो ये बहुत हाई एनआईएम है, अच्छा एनआईएम आप कहा जाएगा। नेक्स्ट है एनपीए, उनके कम हुए हैं 0.37 से 0.34 हुए हैं। कस्टमर एसेट्स 20% इंक्रीज हुए हैं। आरओए स्ट्रांग है 2.61 रिटर्न ऑन एसेट्स। तो जो नंबर्स आ रहे हैं वो मजबूत नंबर आए हैं जब क्वार्टर फोर के और जो फाइनल रिजल्ट्स आए थे उसमें। अब देखिए, जब हम Kotak mahindra bank की बात कर रहे हैं तो बैंक के साथ साथ में जो कंसोलिडेटेड उनके दूसरे भी बिजनेस वहां पर आ जाते हैं, जैसे कोटक सिक्योरिटीज है या फिर लाइफ इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस, जो म्यूचुअल फंड का बिजनेस और फिर साथ में डेट फंड का, फिर investment का, वो भी बहुत सारे बिजनेस आ जाते हैं। तो स्टैंड अलोन अगर आप देखेंगे, जैसे ये स्टैंड अलोन नंबर था, ये सिर्फ बैंक का नंबर था, लेकिन ओवरऑल कंसोलिडेटेड नंबर आप देखेंगे तो आपको जो प्रॉफिट है और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर में आएगा। जैसे सिर्फ बैंक का 13,782 करोड़ का प्रॉफिट था, लेकिन बाकी भी जो सबको अगर आप ऐड कर देते हैं तो 18,213 करोड़ का प्रॉफिट हो रहा है और ये भी ईयर ऑन ईयर 15% ग्रो कर रहा है दोस्तों। अब लोन पर बात करते हैं कि लोन की एसेट क्वालिटी कैसा है, एनपीए, ग्रॉस एनपीए कैसा है। तो ये अगर आप देखेंगे ग्रॉस एनपीए कोटक के केस में हमको कम होता हुआ नजर में आ रहा है 1.39% और यही आप दिसंबर में देखिए 1.73% था, तो ग्रॉस एनपीए कम हुआ है। फिर नेट एनपीए कम हुआ है 0.34 अभी आपको देखने को मिलेगा और प्रोविजन कवरेज रेशियो जो है वो भी हमको मजबूत देखने को मिल रहा है। डिपॉजिट, यहां पर कासा रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट है, करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट 45% था मार्च लास्ट ईयर 52.8, लेकिन अब एफडी बहुत ज्यादा रेट बढ़ गए तो अभी थोड़ा कम हुआ है, लेकिन फिर भी ये इंडस्ट्री लीडिंग जो कासा रेशियो हम मान सकते हैं। तो ओवरऑल कासा में भी स्ट्रांग नंबर्स हैं, डिपॉजिट में स्ट्रांग नंबर है, लोन जो एसेट्स है वहां पर भी स्ट्रांग नंबर्स हमको देखने को मिल रहे हैं Kotak mahindra bank की तरफ से। ये लोन के नंबर्स हैं, यहां पर आप देखेंगे जैसे कंज्यूमर लोन्स है वहां 20% ग्रोथ है और ओवरऑल भी आप देखेंगे एडवांसेस 20% इंक्रीज हुए हैं। तो नंबर्स बढ़िया चल रहे हैं, लेकिन नंबर्स क्या है, ये पास्ट के नंबर्स हैं, लेकिन अभी क्या हो रहा है और फ्यूचर में क्या हो सकता है, तो यहां पर RBI की तरफ से बहुत रिसेंट में एक ऑर्डर आया है अप्रैल 24 में। क्या कि आप अपने जो ऑनलाइन चैनल है वहाँ से क्लाइंट ऑनबोर्डिंग नहीं कर सकते हैं। मतलब मोस्टली यहाँ पर ऑनलाइन चैनल का मतलब है जो 811 वाला जो चैनल है, जहाँ से ऑनलाइन मोबाइल बैंकिंग के थ्रू में या फिर ऑनलाइन आप क्लाइंट को ऑनबोर्ड करते हो, वो काम बंद हो गया। तो आपका जो भी ग्रोथ रहेगा या क्लाइंट को ऑनबोर्ड करना है तो जो फिजिकल वाला जो चीज है उससे हो जाएगा, लेकिन ऑनलाइन नहीं होगा। दूसरा एक और चीज RBI ने कह दिया है कि नया क्रेडिट कार्ड भी आप इशू नहीं कर सकते। अब क्रेडिट कार्ड बिजनेस जो एग्जिस्टिंग है या फिर जो आप एग्जिस्टिंग क्लाइंट है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपका अगर लेट से अभी आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए तो Kotak mahindra bank की तरफ से क्रेडिट कार्ड आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि RBI ने ये रोक लगाई हुई है। अब इसमें कुछ चीजें समझने जैसी है कि पास्ट में ऐसे ही RBI ने जब भी एक्शन लिए हैं, जैसे एचडीएफसी बैंक पर भी इससे पहले लिया हुआ था, तो हमने जनरली देखा है कि ये सिक्स टू ट्वेल्व मंथ लग सकते हैं, ठीक है। अब अगेन इसका कोई हम बोल नहीं सकते कि तीन महीना होगा या बारह महीना या उससे भी ज्यादा हो सकता है, बट ये एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि हाँ छह से बारह महीने में, क्योंकि RBI ने जरूर कहा होगा कि आप अपने इंफ्रा जो आईटी इंफ्रा है उसको आप ठीक करिए, उसको अगर वो ठीक करते हैं सही टाइम में, फिर RBI सेटिस्फाइड होते हैं तो छह से बारह महीना लग सकता है, लेकिन RBI सेटिस्फाइड नहीं हुए, चीजें आगे भी जा सकती है। तो जो नया एक्विजिशन है 811 और क्रेडिट कार्ड, यहाँ पर इंपैक्ट होगा। तो इससे क्या होगा कि बैंक जो एग्रेसिव ग्रोथ कर रही थी, जो अभी बिल्कुल शुरुआत में कुछ जो नंबर्स आपने देखे जो बिल्कुल एग्रेसिव ग्रोथ नंबर थे, चाहे वो डिपॉजिट हो या फिर लोन ग्रोथ हो, वो आपको अभी का जो क्वार्टरली रिजल्ट या जो रिजल्ट्स आने वाले हैं क्वार्टर्स में वो देखने को नहीं मिलेगा। शॉर्ट टर्म ग्रोथ डिपॉजिट में भी थोड़ा सा इंपैक्ट कर सकता है और लोन में भी थोड़ा सा इंपैक्ट यहाँ पर हो सकता है। तो आप ऐसा मान सकते हैं कि बैंक बिल्कुल हाई ग्रोथ में चल रही थी, अब थोड़ा सा ग्रोथ जो है थोड़ा सा मॉडरेट जैसा होगा। और ऐसा नहीं है कि ये ग्रोथ बिल्कुल ऐसा करके आएगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा, ये मॉडरेट थोड़ा स्लो हो जाएगा ग्रोथ, ठीक है। ये समझना अब थोड़ा जरूरी हो गया है। अब इससे क्या हो गया है कि ये लगभग 300 से 450 करोड़ का प्रॉफिट बिफोर tax में इंपैक्ट हो सकता है। अब Kotak mahindra bank एक तरीके से कॉन्ट्रा जैसा सिचुएशन में हो गया है। अब, अब यहाँ पर ऑलरेडी मैनेजमेंट रिलेटेड चैलेंजेस चल ही रहे थे, ठीक है। और आप यहाँ पर मैं आपको वैल्यूएशन बताता हूँ, जैसे ये 10 ईयर का वैल्यूएशन है प्राइस टू बुक का, तो ये आप देख सकते हैं उनको 4.6 का उनको वैल्यूएशन हमेशा मिला हुआ है। इनफैक्ट जैसे आप 2000 देखिए, ये 2014 में देखिए 5.5 का प्राइस टू बुक मिला है। इनफैक्ट कम में भी कम उनको 3.9 का मिलता था, ये जैसे जनवरी 2017 है, लेकिन अभी आप देखेंगे बिल्कुल कम है, 2.93 के आसपास में है। अब पिछले कुछ एटलीस्ट एक डेढ़ साल में थोड़ा सा डी रेटिंग हुआ है, जो नए सीईओ को लेकर थोड़ा सा चल रहा था कि कौन आएंगे, फिर RBI ने अप्रूवल दिया, बाहर से सीईओ आए हैं, वो तो एक चैलेंज चल ही रहा था, लेकिन ये एक नया चैलेंज आ गया जहां पर RBI ने रोक लगा दी है। अब बैंक क्या करेगी कि अपना जो RBI कितना जल्दी ऑर्डर को लिफ्ट करे, और RBI कैसे लिफ्ट करेगी, जब आप IT में खर्चा करोगे, IT को और अच्छा करोगे, तो ये एक बहुत बड़ा एक सिचुएशन है जो कोटक बैंक के लिए अच्छा होगा कि इस सिचुएशन से जितना ज्यादा बाहर निकले, क्योंकि एक चैलेंज ऑलरेडी चल रहा है, क्योंकि जो सीईओ है वो बाहर से आए हैं, नए सीईओ आए हैं, और टॉप लेवल पर हमने कुछ एग्जिट्स भी देखे हैं, जैसे मिस्टर केवीएस मनियन, उनका भी बात चल रहा था कि वो भी सीईओ बन सकते हैं, लेकिन वो सीईओ नहीं बने, बहुत लंबे समय से वो kotak mahindra bank में वो काम कर रहे थे। RBI ने जो एक्सटर्नल सीईओ है उनका नाम को RBI ने ओके किया था, और साथ-साथ में अभी ये ऑर्डर भी उन्होंने कर दिया है RBI ने। तो एक चैलेंजिंग टाइम से ये बिजनेस अभी गुजर रहा है। ऐसा नहीं है कि कोटक बैंक में अचानक से कुछ नेगेटिव हो गया है, लेकिन एक कॉन्ट्रा जैसी सिचुएशन बिल्कुल कोटक बैंक में आ गई है कि ठीक है अभी बिजनेस तकलीफ में है, अब हमको अनसर्टेनिटी भी दिख रही है, एटलीस्ट आने वाले दो चार क्वार्टर में तो अनसर्टेनिटी भी दिख रही है। अब जो बड़ा ट्रिगर रहेगा वो होगा कि बैंक इस चैलेंज से कितना जल्दी वो बाहर आती है। सबसे पहले तो जो RBI का जो ऑर्डर है वो जितना जल्दी, अ, ये जो बैन का बाहर आए वो एक बहुत बड़ी चीज रहेगी, और जो टॉप लेवल में जो चेंजेस हैं, जो नए सीईओ हैं वो फिर कितना जल्दी कंफर्टेबल होते हैं और अपना ग्रोथ पाथ पर आते हैं, वो भी देखने का यहाँ पर रहेगा जब हम कोटक बैंक की बात कर रहे हैं दोस्तों। मुझे उम्मीद है वीडियो से आपको वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।